हाय एवरीवन, इस कढ़ाई चिकन की रेसिपी को देखने के बाद चिकन कढ़ाई बनाना आपके लिए बहुत ही आसान होने वाला है, क्योंकि आपको मसाला परचेज करें या मसाला नहीं है ये भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें मैंने कढ़ाई चिकन का मसाला बनाना भी बताया है और टेस्ट तो इतना लाजवाब बनेगा कि आप खुद कहेंगे कि वाह, पहले क्यों नहीं पता था। तो बिल्कुल इसी तरीके से बनेगा। तो वीडियो में बिल्कुल ध्यान से बने रहिए, एक एक स्टेप को फॉलो कीजिए, बहुत ही मज़ेदार चिकन कढ़ाई कढ़ाई चिकन बना करके तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने साढ़े सात सौ ग्राम के करीब चिकन ले लिया है और इसको आपको अच्छे से धो करके साफ़ कर लेना है। तो इसके लिए आप या तो गुनगुने पानी से धो सकते हैं या विनेगर वाले पानी से धोएंगे तो भी बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लिया है, हल्दी बहुत थोड़ा सा मैंने दो पिंच के करीब इसमें डाला है और साथ ही के साथ यहाँ मिर्च डालेंगे, तीखा चटपटा बनाने वाले हैं तो तीखी वाली मिर्च मैंने इसमें भी ऐड किया है। और इसके बाद हमें क्या करना है, चटपटा बनाने के लिए कुछ और भी डालेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पे अदरक ले लिया है और ब्लैक पेपर, काली मिर्च जो होता है वो ले लिया है। दोनों को कूट करके डालना है, इसको आप पेस्ट बनाकर नहीं डालेंगे, जैसा बता रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके से बनाएंगे, बहुत टेस्टी बनता है। अब इसके साथ ना चिकन जब मैरिनेट करेंगे तो वो बहुत टेस्टी लगता है। इसमें एक और इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जाएगा, तब जाके टेस्ट और मज़ेदार होने वाला है, और वो इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है नींबू। नींबू का रस लेना है, एक बड़े चम्मच लेना है। अब वो आधे नींबू से मिले या एक नींबू से, जैसे भी आप एक बड़े चम्मच नींबू का रस इसमें ऐड कर दीजिए। और नींबू, नमक और जो ब्लैक पेपर है, अदरक है, इन सब का जो टेस्ट है ना, और तीखी वाली मिर्च हमने डाली है, तो बहुत ही तीखा चटपटा और बहुत ही मज़ेदार बनता है। और चिकन में अंदर अंदर तक ये पूरा फ्लेवर चला जाता है। तो इससे मैरिनेट करना है और मैरिनेशन के बाद जब हम मैरिनेट कर देंगे तो लगभग इसे हमें आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। अब आपके पास अगर टाइम है तो आप आधे घंटे से ज़्यादा भी छोड़ सकते हैं, एक दो घंटे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन मिनिमम हाफ एन आवर ज़रूरी है। अब मसाला बनाते हैं, इसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा धनिया लिया है, सब क्वार्टर चम्मच ही है। तो वन फोर्थ टी एस पी धनिया, वन फोर्थ टी एस पी जीरा, ब्लैक पेपर जो है वह दस से बारह काली मिर्च हमें ले लेनी है, वन फोर्थ टी एस पी ही सौंफ, सौंफ ज़रूर ऐड करना है, गर्मी की वजह से भी हम डालते हैं सौंफ। और इलायची लौंग ले लिया है, बड़ी इलायची और जावित्री ले लिया है। और सौंफ जो है ना, वैसे भी गर्मियों में अब अगर कोई मसाला बनाते हैं उसमें सौंफ ज़रूर ऐड कीजिए। यहाँ पर मैंने एक बड़े प्याज को इस तरीके से एक एक लेयर को रिमूव करके ले लिया है, दस से बारह लहसुन को छिल के ले लिया है, अदरक थोड़ा सा ले लिया है, एक टमाटर को उसी तरीके से काट लिया है ताकि इसका पल्प मैंने हटा दिया। और ये धनिया है, इसकी डंडी ले लेनी है, थोड़ा सा पत्ता भी ले सकते हैं, धनिया पत्ता, लेकिन मेन आपको इसमें डंडी लेनी है। इसको कैसे क्या करना है हम आगे देखेंगे। अब यहाँ पर आपको आधे प्याज के बड़े बड़े स्लाइसेस जो हैं वो ले लेने हैं। एक प्याज से आप ये बड़े स्लाइसेस निकाल लीजिए और छोटे को बाद में कट कर लेंगे। यहाँ पे शिमला मिर्च और आधा टमाटर ले लिया है और यहाँ एक बड़े प्याज और आधे वाले को कट कर लिया तो डेढ़ प्याज है और आधा टमाटर को बारीक बारीक कट करके ले लेना है। बस अभी इसके बाद हम लोग मसाला तैयार करते हैं। बस इसके लिए कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद medium flame, medium to low पे क्या करना है, जो भी हमने मसाला लिया उन सबको आप ऐड कीजिए और इसको बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, हल्का हल्का जैसे मसाले से खुशबू आने लगे, एक चिटचिट की आवाज़ भी आती है, जब वैसा आ जाए that means कि ये प्रॉपर कुक हो चुका, मीन्स कि भुन चुका। तो बस इस मसाले को तैयार करके आप कढ़ाई पनीर, कढ़ाई चिकन या फिर अगर कोई सब्जी भी बनाते हैं उसमें से भी थोड़ा सा आधे चम्मच के करीब भी ये मसाला सब्जी बनने के बाद डाल देते हैं ना, बहुत टेस्टी बनता है। तो बस मसाला तैयार हो गया, इसको ठंडा करके मैं ग्राइंड कर लूँगी। अब उसी कढ़ाई में जो हम कढ़ाई चिकन बनाएँगे ना, उसके लिए एक पेस्ट तैयार करते हैं, जिसके लिए हम लोगों ने प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन और धनिया पत्ता लिया था, उन सबको एक ही साथ इस बटर में ऐड कर देना है और ऐड करने के बाद इसको हम लोग फ्राई करेंगे। तो जैसे ही ये हल्का सा कलर चेंज हो जाए, बहुत ज़्यादा तो डीप फ्राई करना नहीं है, जैसे ही ये कलर हल्का सा चेंज कर ले तब इसमें हम लोग थोड़ा सा और इस ए, को और टेस्टी और मज़ेदार बनाने के लिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पे काजू ऐड किया है। आप चाहें तो इस जगह पे भिगो करके बादाम और उसका छिलका निकाल करके ऐड कर सकते हैं। तो बादाम या काजू दोनों में से कोई एक आप डाल सकते हैं या फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक इसमें ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। यहाँ पर मैंने आधे चम्मच के करीब नमक ऐड कर लिया है। और नमक ऐड करने के बाद ये थोड़ा सा और सॉफ्ट हो जाएगा। तो अब ये सॉफ्ट हल्का सा हो गया है तो आप चाहें तो इसको डायरेक्ट ऐसे ही फ्राई कर सकते हैं। थोड़ा गैस के फ्लेम को लो करके हल्का हल्का चलाते हुए भून लीजिए, या फिर आप इसको ढक करके पाँच मिनट छोड़ दीजिए तो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाने दीजिए तो सॉफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद लास्ट में मैं इसमें एक हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। आप हरी मिर्च ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा ऐड कीजिए। और हरी मिर्च हम लास्ट में क्यों ऐड कर रहे हैं, क्योंकि जो हरी मिर्च है ना, उसका पूरा जो कच्चा वाला फ्लेवर होता है वो हमें चाहिए। तो बस हरी मिर्च डालने के बाद एक मिनट आप चलाइए और उसके बाद एक मिनट के बाद आपको इसको निकाल लेना है। बस इसके बाद इसको ठंडा करके और जब ये ठंडा हो जाए तो इसको ग्राइंड कर लेना है। देखिए इस तरीके से है हमारा सारा जो भी टमाटर प्याज सारा कुछ सॉफ्ट हो चुका है। फिर सेम कढ़ाई हम लेंगे और उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा बटर ले लिया। आप फिर से बटर या घी ले सकते हैं। देखिए दालचीनी मैं यहाँ डाल रही हूँ, तेज़पत्ता है, दालचीनी डाल लिया है और इसके बाद एक सूखी लाल मिर्च मैंने ऐड किया है। आप दालचीनी मसाले में भून करके उसको भी ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा दिक्कत करता है तो मैंने इसको अलग से रख दिया। अब जो बारीक कटा हुआ प्याज रखा था ना, वो हम इसमें ऐड कर लेंगे और उसके बाद प्याज को हल्का सा भून लेंगे। प्याज जब कलर चेंज हो जाए तभी हम इसमें टमाटर ऐड करने वाले हैं, तो प्याज को हमें अच्छे से इसको भूनना है। तो मीडियम फ्लेम रख दीजिए ताकि प्याज फटाफट भुन जाए, या फिर आप इस जगह पे गैस के फ्लेम को हाई भी रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप उस जब प्याज भुन जाए तब उसमें टमाटर हमें ऐड करना है। अब इन दोनों को भी अच्छे से भून लेना है। तो इसके बाद फिर से इसमें मैं नमक ऐड करने वाली हूँ। नमक ध्यान से ऐड कीजिए क्योंकि हम लोग ये नमक सेकेंड टाइम ऐड कर रहे हैं। एक और जो पेस्ट बनाया है उसमें भी नमक है, तो बहुत ज़्यादा नमक ना हो जाए इसलिए ध्यान से डालिए। फिर थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। साथ ही के साथ यहाँ पर अब मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। तीखी वाले मिर्च को हमने पहले डाल दिया था, अब यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया ताकि कलर भी अच्छा आए। और इसके साथ इसको अच्छे से भून लेना है। प्याज जो है वो मसाले के साथ अच्छे से भुन जाए, क्योंकि मसाला ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे कच्चापन आने वाला, ऐसा कुछ नहीं है, बट मेन हमारा प्याज जो है उसको भूनना इम्पॉर्टेंट है। तो बस इसको मैं ढक देती हूँ ताकि प्याज जो है वो भुन तो गया ही है, साथ ही के साथ वो थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाए, इसके लिए उसको ढक दिया। और ढकने के बाद देखिए अभी जो प्याज टमाटर है ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो बस अब इसके बाद इसमें जो chicken हमने रखा था मैरिनेट करके उसको ऐड कर देंगे। और उसको ऐड करने के बाद अब इसे अच्छे से मिक्स कर देना है कि जो हमारा प्याज टमाटर और आ, हल्दी मिर्च जो भी डाला था वो मसाले के साथ और ये जो chicken है ये अच्छे से chicken के ऊपर एक कोट सा बन जाए, इसका एक लेयर सा बन जाए, इसलिए अच्छे से इसको चला लेना है। और अभी जो गैस का फ्लेम है वो बिल्कुल हाई पे मैंने रखा है ताकि फटाफट से chicken का जो अपर लेयर होता है ना वो कुक हो जाए। जब वो कुक हो जाएगा तब जाके हम गैस के फ्लेम को कम करेंगे और इसको ढक करके पकाएंगे ताकि अंदर वाला लेयर भी पके। तो ऊपर वाले लेयर के लिए आपको हाई फ्लेम रखना है, ये बिल्कुल ध्यान रखना है इसको आपको। और जब ये ऊपर वाला लेयर हल्का सा कुक हो जाता है, तीन से चार मिनट अगर आप हाई फ्लेम पे भून देते हैं तो वो कुक प्रॉपर हो जाता है ऊपर का लेयर। उसके बाद गैस के फ्लेम को लो करके पाँच मिनट के लिए मैंने ढक दिया था। पाँच मिनट में ही आप देखेंगे, पाँच मिनट के बाद मैंने इसको ओपन करके देखा और पाँच मिनट में ही ये chicken हल्का सा सॉफ्ट हो जाता है। तो बस थोड़ा सा ही अभी सॉफ्ट करना है, अभी प्रॉपर कुक नहीं करना है। वैसे तो हमने मसाला तैयार कर रखा है, जो कढ़ाई मसाला होता है वो तैयार कर रखा है, बट इसमें मैं chicken masala ऐड करने वाली हूँ। ये आपकी मर्जी है, अगर आपको फ्लेवर पसंद आता है तो ज़रूर डालिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैं इसमें chicken masala भी डालती हूँ और कढ़ाई मसाला जो होता है, kadai chicken masala, वो भी डालती हूँ। और कढ़ाई चिकन मसाला मैंने खुद घर पे बनाया है, वो मैंने आपको दिखाया है। उसी मसाले को हम लोग इसमें ऐड करेंगे। तो ये मसाला डालने के बाद मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। एक दो मिनट के लिए हम लोग इसको भूनेंगे और उसके बाद मैं इसमें वो पेस्ट ऐड करूँगी जो हमने प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक, धनिया पत्ता वगैरह का पेस्ट तैयार किया था ना, वो पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे। अब पेस्ट में जो भी प्याज टमाटर वगैरह है वो ऑलरेडी कुक हुआ है, तो बहुत ज़्यादा इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन chicken जो है इसको प्रॉपर कुक करने की ज़रूरत है। और उसी पेस्ट में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसमें ऐड कर दिया ताकि इस पानी के साथ अब जो chicken है वो मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक होगा और अच्छे से अंदर तक बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, मज़ेदार हो जाएगा। बिल्कुल एक होता है ना कि जैसे जूसी वाला chicken वैसा लगेगा, बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो इस तरीके से अभी क्या करना है, इसको भूनना है। एक दो बार आप चला लीजिए, फिर इसको ढक देना है और ढक करके फिर उसके बाद आप बीच बीच में आपको क्या करना है कि एक दो बार इसको ढक्कन को खोलिए, एक बार चला दीजिए, फिर उसके बाद फिर से ढक दीजिए। ऐसे कर करके लगभग सात से आठ मिनट इसको भूनना है और सात से आठ मिनट बाद आप देखेंगे कि ये कुछ इस तरीके का दिखने लगेगा। अब ये प्रॉपर जो मसाला, chicken chicken भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया, सारा कुछ एकदम प्रॉपर हो गया है। तब अब बारी आती है कि इसमें हमने जो प्याज और शिमला मिर्च और टमाटर रखा है, बस इसको ऐड करेंगे। और इसको ऐड करने के बाद बहुत ज़्यादा हमें पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस दो से तीन मिनट आपको पकाना है। और इसी टाइम पे हम लोग जो हमने कढ़ाई मसाला बना के रखा है तो ये वो इसको यहाँ पे ऐड कर देंगे। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। ये च, ये भी मसाला भुना हुआ है तो इसको भुनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसका फ्लेवर पूरे chicken में अच्छे से आ जाए इसके लिए पहले तो हमें अच्छे से इसको मिक्स करना है और उसके बाद थोड़ा सा गैस के फ्लेम को लो करते हुए इसको अगर हम ढक देते हैं तो ढकने से क्या होता है ना, पूरा जो उसका स्टीम होता है उसकी वजह से वो जो भी फ्लेवर आप उसमें डालना चाहते हैं किसी भी रेसिपी में, तो वो पूरे आपके जैसे chicken हम बना रहे हैं तो पूरे chicken के अंदर आ जाएगा। तो बस अब मैं क्या करूँगी, इसको ढक दूँगी और ढकने के बाद बस दो से तीन मिनट हम लोग इसको लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। और ये देखिए एकदम मज़ेदार chicken हमारा तैयार है। तो एंड में हम लोग इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे और ग्रीन चिली ऐड करेंगे। ये लास्ट में जो आप ग्रीन चिली ऐड करते हैं ना, वो लुक वाइज तो अच्छा लगता ही है, लेकिन अगर जब आप सर्व करते हैं तो ये ग्रीन चिली भी बहुत मज़ेदार लगता है। तो बस इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए, पूरी पराठे, नान, पुलाव और राइस किसी के साथ खाइए, बहुत मज़ेदार लगता है। और ये देखिए मैं अभी इसको खा रही हूँ और अंदर तक भी बहुत मज़ेदार, बहुत टेस्टी बना हुआ है। ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और अपने व्यूज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।